हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है प्रेनाओ और स्वागाता मेरे यूट्यूब चैनल में तो तैयार होजे ये तीन स्पेशल एप्स को जानने के लिए है और ये एप्लिकेशन को देखने के बाद आपका रियक्शन कुछ इस इमोजी की तरह होगा तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले वाट्सेप यूसफुल एप्लिकेशन है जिसका नाम है वाट्सेप आटो तो कई बार क्या होता है कि आप कही बहुत ही बीजी होते हो आपके काम में और ऐसे में कोई इन्पोर्टन परसन आपको मैसेज करता है और दोस्तों आपको ऐसा लगते है कि उसको मैसेज देना जरूरी है क्योंकि वो इन्पोर्टन परसन है और दोस्तों ऐसे में आप वाट्सेप को ओपन करके उसको मैसेज टाइप करके इसमें आपका टाइम भी वेस्ट होता है और अगर आप कही busy होते हो तो आप ऐसा भी नहीं कर सकते है तो ऐसी situation में दोस्तों आपको ये application ज़रूर try करनी चाहिए क्योंकि ये application best है तो सबसे पहले ये application को आपको open करना है फिर आपको कुछ इस तरह का इसका interface आपको देखने को मिलेगा है तो सबसे पहले जो option है auto reply off होता है तो इसको आपको enable कर लेना है और इधर आपको notification की permission इसको allow कर लेने तो चलिए मैं इधर से allow करके back आजातो फिर आपको इधर करना कहें कि सबसे पहले आपको नीचे suggested message देखने को मिल जाएगई इस application की और से यानि I am busy text you later फिर I am driving text you later तो ऐसे मैं आप जो भी situation में वो इधर message आप click करके select कर सकते हो और इधर आपको एक manually भी मिल जाएगे यानि दोस्तो अगर आप manually कोई message set करना चाते हो तो इधर आप edit कर सकते हो फिर आपको मैं और एक important बात बताना चाहूँगा ये application की दोस्तो अगर आपको कोई भी WhatsApp पे message करता हो तो उधर सबको एक auto reply चला जाएगा तो इधर आप everyone में भी select कर सकते हो और दोस्तो आप कोई गिने चुने contact कोई करना चाते हो auto reply तो इधर आप add भी कर सकते हो तो इधर मैं everyone रहने देता हूँ फिर इधर मैं simply क्या करूँगा दोस्तो की इधर I am busy text you later ले लूँगा तो आपके situation के हिसाब से आपको इधर message type कर लेना है तो सबसे पहले दोस्तो अब मैं आपको इधर करके दिखाता हूँ तो सबसे पहले ये application को हमें close कर लेना है फिर इधर आपको करना के है मैं इधर whatsapp को open कर लेता हूँ और मेरे दूसरे phone से एक message करता हूँ ये number पर तो दोस्तो आप देख सकते हो और auto reply के तरफ से automatically एक message भी चला गया कि I am busy text you later तो आप ऐसे कोई भी message को select कर सकते हो और ऐसे में दोस्तो अगर आप बहुती busy हो और आप किसी को ऐसे message करना चाते हो तो आप ये application का इस्तमाल कर सकते हो बहुती best application है तो आप चलते हैं हमारी list की दूसरी application के और जिसका नामे typing hero तो ये application के नाम से ही आपको पता चल गया हो क्योंकि ये application आपको एक hero बना सकती है typing में तो ये application वो लोगों के लिए बहुती ज़्यदा important है जो social media पे बहुती ज़्यदा active है लोगों के साथ chat करते है तो दोस्तो उनको chat करने में बहुती ज़्यदा कंटा लाते है बड़े बड़े paragraph लिखना तो ये application उनके लिए best है तो ये application को सबसे पहले हम open करते है open करने के बा फिर आपको इदर सब जगे back आ जाना है फिर आपको simple करना के है सबसे पहले इदर आपको plus के बटन पर click करना है अब दोस्तो इदर आपको एक keyword डालना रहते है जो आपको simple याद रहे है फिर आप दोस्तो इदर नीचे जितना भी बड़ा text लिखोगे आप जबी भी दोस्त एक master बन जाओगे तो मैं इदर आपको सबसे पहले करके दिखाता हूँ तो सबसे चलिए मैं इदर एक keyword लेता हूँ लॉल ठीक है अब मैं इदर text लिख लेता हूँ how are you तो simply दोस्तो आपको करने के बाद इदर right के बटन पर क्लिक कर लेना है अब दोस्तो आपको जितने चाय उतने sx shortcut बना सकते हो ठीक है इदर कोई limit नहीं है इदर आप plus के बटन पर क्लिक करो जो भी keyword आपको याद रहे वो लिखो और इदर आप जितना लंबा चाय उतना text लिख सकते हो तो चलिए अब सबसे पहले आप कोई भी अगर social media पर chat करने जाओगे जैसे कि मैं चलिए इदर whatsapp क भी कर सकता हो इसको तो ऐसे दोस्तों आप बहुत सारे shortcut बना सकते हो और आपको अगर typing करने में control आतो तो ये application आपके लिए best है तो आप चलते हैं मेरे list की तीसरी application की और जिसका नाम है Morphin तो ये application की मदद से आप खुद के funny GIF बना सकते हो आपके faces के और इदर आपको बहु सबसे पहले आपको करना है सबसे पहले इदर आपको क्लिक करना है उपर फिर आप देख सकते हो इदर आपको बहुत सारे celebrity के face भी मिल जाएंगे और आपको अगर खुद के face के GIF को बनाना हो तो इदर आपको faces का option मिल जाएगा आप इदर से photo भी click कर सकते हो आपके face का और इदर आप gallery में से भी select कर सकते हो तो इदर मैं आपको celebrity का एक बना के दिखाता हो तो जैसे कि मैंने इदर प्रियंग का चोपड़ा को select कर लिया है अब मैं इदर back आजाता हो अब दोस्तों मुझे जो भी GIF बनाना होगा उसके ओपर मैं click करता हो जैसे कि मुझे ये तीसरा GIF के option पर click करोगे तो अब आप देख सकते हो दोस्तों इदर प्रियंग का चोपड़ा का face जो है आ चुका है GIF में तो आप ऐसे funny funny आपके faces के भी बना सकते हो और celebrity के भी बना सकते हो और आप easily दोस्तों इदर WhatsApp, Instagram और इदर download भी कर सकते हो अगर वीडियो पसंद है तो एक like ठोक देना नीचे comment फैक देना वीडियो को share कर देना और subscribe करके bell icon को भी प्रेस कर लेना हमारे सबसे पहले वीडियो के notification पाने के लिए मैं आपको मिलता हो इसके next video में तब तक के लिए good bye